Hello guys, this video is about That Long Silence by Shashi Deshpande. जो अपनी That Long Silence है ये Shashi Deshpande के द्वारा लिखी गई है और इस वर्क में जो Shashi Deshpande हैं इसने जो feministic पॉइंट ऑफ व्यू है उसको प्रेजेंट करने की कोशिश की है। ये जो अपना वर्क है इसकी जो प्रोटैगनिस्ट है वो है जया। जो जया है इसमें जो मुख्य पात्र है, सबसे ज़रूरी जो करेक्टर है वो जया है। इसमें जो कहानी है वो जया के बारे में है। जया जो है एक ये एक गर्ल है, जब वो छोटी थी तो उसकी जो ग्रैंड मदर है वो उसको हमेशा समझाती रहती थी। वो उसकी जो ग्रैंड मदर है वो उसको बोलती थी कि जो लड़की होती हैं उनकी अपनी लाइफ में एक ही जिम्मेवारी होती है और वो ये होती है कि मैरिज होने के बाद जो लड़की होती है उसको अपने पति की और जो अपनी गृहस्थी है उसको अच्छे से जीना होता है। तो जो ग्रैंड मदर है वो उसको हमेशा यही बताती रहती है कि जो वुमेन है उसको हमेशा दब कर रहना चाहिए, जो वुमेन है उसे हमेशा जो कोई भी उसको कुछ बोले उसको फ़ौरन मान लेना चाहिए, उसमें किसी तरह का कोई आर्ग्यूमेंट नहीं करना चाहिए। और रियलिटी में जो अपनी जया है ये कैसी थी, ये एक बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की थी। ये एक बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की थी, इसमें बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी थी। ये जब स्कूल में जाती थी तो ये अपनी क्लास में जो अव्वल आने वाली लड़की थी, फर्स्ट डिवीज़न लेने वाली जो लड़की थी वो जया थी। लेकिन इसकी दादी बोलती है कि लड़की के लिए पढ़ाई लिखाई की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। और इस तरह से हमें ये पता चलता है कि जो ग्रैंड मदर है वो उसकी साइकोलॉजी को बिल्कुल दबा देती है, जो साइकोलॉजी को उसकी ग्रैंड मदर बिल्कुल दबा देती है। और इस कहानी में जो उनके फादर है उसके बारे में पता चलता है, जो फादर हैं जया के वो बहुत अच्छे हैं, वो जया को एनकरेज करते हैं, लेकिन ग्रैंड मदर की बातों से वो ज़्यादा क्या है, वो जो दब्बू किस्म की जो है वो बन जाती है, मतलब वो जो अपनी जो रियल करेक्टरिस्टिक्स है उनको वो भूल जाती है। तो आगे जो कहानी है उसमें क्या होता है, जो जया है उसकी शादी किसके साथ हो जाती है, मोहन के साथ हो जाती है। किसके साथ हो जाती है, मोहन के साथ हो जाती है। जो मोहन जो है ये एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। क्या ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। और जो मोहन है ये क्या है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। लेकिन जो जया है और मोहन है इनके अंदर क्या है, कन्वर्सेशन गैप है। इनके अंदर कन्वर्सेशन गैप है, क्योंकि जो ग्रैंड मदर है वो हमेशा जो जया है उसको क्या बोलती थी कि जो तुम्हें बोला जाए उसको तुरंत मान लो, जो तुम्हें बोला जाए उसमें किसी तरह का कोई आर्ग्यूमेंट नहीं करो। तो इस तरह से जो भी मोहन जया को बोलता है वो उसको सिंपली मान लेती है, जिसकी वजह से इनमें क्या है, जो कन्वर्सेशन गैप है वो है इनकी ज़्यादा नहीं बनती है। इनमें क्या है, कन्वर्सेशन गैप है। इनमें जो स्पिरिचुअल रिलेशनशिप होता है वो नहीं है as a husband and wife.
और इस कहानी में जो जया है, मोहन है, इनके दो बच्चे हैं, उनका नाम है राहुल और रति। राहुल और रति, राहुल जो है ये एक लड़का है और रति जो है ये एक लड़की है। तो इसमें जो क्या है, इनके दो बच्चे हैं राहुल और रति। ये हमें याद रखना होगा कि जया और मोहन के दो बच्चे हैं, एक का नाम राहुल है और एक का नाम रति है। अब इसकी कहानी को हम जान लेते हैं। तो जो इसमें जो मेन कहानी है वो इस तरह से है कि जो मोहन है ये एक क्या है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, लेकिन ये क्या करता है, रिश्वत लेने लग जाता है। ये क्या करता है, ये रिश्वत लेने लग जाता है। जो मोहन है वो रिश्वत लेने लग जाता है और रिश्वत के केस में ये पकड़ा जाता है। तो इस वजह से जो मोहन है उसको जॉब से क्या है, पहले तो इसको जॉब से हटा दिया जाता है, सस्पेंड कर दिया जाता है और इसके ऊपर जो आरोप लगाए गए हैं उसके ऊपर इंक्वायरी की जाती है। और इसके ऊपर जब इंक्वायरी की जाती है तब तक तो इनको ये विश्वास था कि मोहन ने कुछ नहीं किया है, लेकिन जब इंक्वायरी में ये साबित हो जाता है कि जो मोहन है उसने रियल में जो उसके ऊपर आरोप लगाए गए हैं वो किए गए हैं, तो इस वजह से जो जया है वो मोहन से पूछती है कि तुमने रिश्वत क्यों ली। और इस रिप्लाई में जो मोहन वो बोलता है कि हमारे दो बच्चे हैं, राहुल है और रति है, मुझे इन दोनों बच्चों की परवरिश करनी है, इसके लिए जो मेरी गवर्नमेंट सैलरी थी वो कम थी और इन बच्चों की अच्छी परवरिश के लिए मैंने रिश्वत ली है। तो जया बोलती है कि ये बिल्कुल गलत है और वो मोहन को डांटती है। तो इस तरह से जो इनमें एक एक इस टाइम पर जो एक मुश्किल समय था, जया को और मोहन को सपोर्ट की ज़रूरत थी, तो जया उसको क्या है, नेगलेक्ट कर देती है, वो उसका किसी तरह से कोई ध्यान वो नहीं रखती है। तो फिर इसमें क्या होता है, जो मोहन है वो कहाँ पर रहता था, बॉम्बे में रहता था। कहाँ पर रहता था, बॉम्बे में रहता था। और जो जया है और मोहन है वो बॉम्बे में रहते थे, तो उनके लिए जो ये जगह थी एक एक्सपेंसिव थी, तो फिर वो दादरी में चले जाते हैं। और जब ये दादरी में जाते हैं तो इनके जो बच्चे हैं राहुल और रति, राहुल और रति को ये अपने जो पड़ोसी हैं उनके पास छोड़कर चले जाते हैं, क्योंकि इनके ऊपर बहुत ज़्यादा इनका जो खर्चा था वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और मोहन के पास जॉब भी नहीं थी। तो जब जया जो है वो दादरी में चली जाती है तो उसकी बहन आती है, जया की बहन आती है कुसुम। जो कुसुम है ये जया की बहन है और जो कुसुम है इसने डाइवोर्स ले रखा है, इसने अपने हस्बैंड से डाइवोर्स ले रखा है, तलाक ले रखा है। तो फिर जो जया है कुसुम से मिलती है, कुसुम जया को अपनी लाइफ के बारे में बोलती है, उसको बताती, वो जो वुमेन से रिलेटेड जो राइट्स है उनके बारे में बोलती है। तो इसका जो जया है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ता है। और फिर जो जया है वो जो आर्टिकल्स वगैरह है वो लिखने शुरू कर देती है। हमें शुरुआत में ही ये पता चल गया था कि जो जया है वो एक क्रिएटिव लड़की थी, लेकिन उसकी ग्रैंड मदर के वजह से उसने जो अपनी आर्ट है उसको छोड़ दिया था। लेकिन अब जो मुश्किल समय आ गया था तो अब जो जया है उसने आर्टिकल्स को लिखना शुरू कर दिया, तो उसने आर्टिकल्स लिखना शुरू कर दिया। तो जया ने आर्टिकल्स लिखना शुरू कर दिया और जो आर्टिकल जया के द्वारा लिखे गए थे उसमें उसने अपने गुस्से को निकाला। जो गुस्सा उसके अंदर इस, उसके अंदर बैठा हुआ था उस गुस्से को उसने क्या किया, बाहर निकाला। और जो आर्टिकल जया के द्वारा लिखे गए थे वो मोहन को बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते थे, तो मोहन ने जो जया है उसको छोड़ दिया। तो अब जो एक हस्बैंड और वाइफ का जो रिलेशनशिप था वो बिल्कुल टूट जाता है और ये लगभग दस साल के लिए एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। ये अपनी लाइफ में जो इनके लाइफ में जो स्ट्रगल वाला पीरियड था उसमें ये एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। तो ये जया और मोहन लगभग दस साल के लिए एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। और इसमें जो मेन पॉइंट है वो यही है कि इसमें जो क्या है that long silence, क्या है that long silence, इसका मतलब ये है कि जो जया और हस्बैंड, जो जया और उसके हस्बैंड मोहन का जो रिलेशनशिप था उसमें क्या था, कन्वर्सेशन गैप था, एक साइलेंस थी, एक क्या थी, साइलेंस थी। और इसी के ऊपर जो Shashi Deshpande है उसने आवाज़ उठाने की कोशिश की है। लेकिन जो ये वर्क है इसकी जो एंडिंग है उसको भी हम जान लेते हैं। तो इस वर्क की जो एंडिंग है वो बहुत अच्छी है। जो मोहन है वो जया के पास मेल भेजता है और वो बोलता है कि मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। तो इसमें मोहन जो है वो जया को बोलता है कि मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। और जो जया है वो जब मोहन की इस बात को सुनती है तो वो ये सोचती है कि अब मैं अपने रिश्ते में साइलेंस को नहीं आने दूंगी, मैं अब किसी भी तरह से जो हर एक बात है मोहन की उसको समझूंगी, उसका जो सॉल्यूशन है उसको ढूंढने की कोशिश करूंगी और किसी भी तरह से जो कन्वर्सेशन गैप है उसको मैं नहीं आने दूंगी, अपने जो रिलेशनशिप है उसमें कभी भी साइलेंस को मैं नहीं आने दूंगी। तो ये जया इस प्रण के साथ, इस एक विश के साथ और इस डिटर्मिनेशन के साथ मोहन के पास जाती है। तो इस वर्क का जो टाइटल है वो that long silence है। इसको हम जो हस्बैंड वाइफ का जो रिलेशनशिप है उसके साथ भी हम समझ सकते हैं। जो हस्बैंड और वाइफ का जो रिलेशनशिप होता है उसमें जो कन्वर्सेशन है ये बहुत ही ज़रूरी होता है। वो एक दूसरे को समझने लग जाते हैं तो वो हर एक मुश्किल को बिल्कुल आसानी से क्या कर लेते हैं, सोल्व कर लेते हैं। लेकिन जब वो एक दूसरे को समझते नहीं हैं और अपने रिलेशनशिप को एक बर्डन के रूप में करते हैं, एक बर्डन के रूप में समझते हुए उसको आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो ये जो रिलेशनशिप है वो कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकता। और इसी इसी व्यू के साथ Shashi Deshpande ने फेमिनिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू को भी प्रेजेंट करने की कोशिश की है कि जो ग्रैंड मदर है उसने बोला कि लड़कियों को ज़्यादा आर्ग्यूमेंट नहीं देना चाहिए, लेकिन जो Shashi Deshpande है वो ये बोलती है कि जो वुमेन है अगर उसमें क्रिएटिविटी पावर है तो उसको जो दूसरों के सामने जो अपनी क्रिएटिविटी पावर है उसको प्रेजेंट करने की जो शक्ति है वो होनी चाहिए। तो इस तरह से जो That Long Silence है फेमिनिस्ट वर्क में आने वाला है, जया के बारे में है और जया के और उसके हस्बैंड के रिलेशनशिप के बारे में है। मैंने इसको बहुत ही अच्छे से समझा दिया है, तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, please subscribe my channel and thank you.